कि नमस्का दोस्तों अपना मैं यूटूब चैनल में मैं धिनोतिया आपका स्वाधत करता हूं दोस्तों आज तक हम लोग देख रहते हैं कि हाउस्पिटल के अंदर हम दर जब एडमिशन लेते हैं और जब डिस्चार्ज का टाइम आता है तो बहुत सारा हमारा बिल बन जाता है डिपेंड करता है केस-to-case basis पे कि आपका बिल पचास हजार रुपे का है या फिर पांच लाग रुपे का जो भी आपका टोटल अमाउंट होता है जो भी आपका टोटल फाइनलाइज अमाउंट होता है उस पे कोब लगता है अगर आपकी policy के अंदर co payment है let's suppose example के लिए आपके पास policy है उसके अंदर सभी admission के अंदर 10% का co payment है तो आपका जो भी total bill amount होगा उस bill amount का 10% amount आपको hospital के अंदर पे करना होता है after exclusion of disposal items and other items so 10% amount अगर हमको देना है let's suppose आपको 50000 रुपे का bill आया है तो 50,000 rupees का minimum amount आपको pay after deduction amount pay होता है ऐसा ही हम लोग देखते हैं कुछ products में 20% co payment होता है तो यहाँ पे 20% तक amount pay करना होता है और 30% co payment है या 50% co payment है तो हमें 50% तक भी amount pay करना होता है तो आप कोई भी health insurance policy अगर भाय करते हैं तो आप लोग co payment को जरूर चेक करें कि अगर आपकी policy के अंदर co payment है तो आपको इतना amount extra लगना है तो यहां पे आप policy लेते समय जब co payment का ध्यान रखते हैं amount थोड़ा सा जादा लगता है but co payment कम से कम होना चाहिए या फिर co payment नहीं होना चाहिए अंडर 60 की एज में देखें तो maximum companies में co payment नहीं लगता है okay so not a worry आप लोग co payment का ज़रूर ध्यान रखें co payment क्या होता है यह चीज की जानकरियाज हमने लिए अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो आप अपने सब्सक्राइब करें और अगर health insurance related कोई भी information या policy बाइकन आप चाहते हैं तो आप हमारे WhatsApp number पर message कर सकते हैं thank you so much have a great day दोस्तों